यामनी देवी करेगी आरव और सिमर का इस्तमाल यू करेगी कि तांजरी देवी को बरबाद सुस्राल सिमर का में यामनी देवी दे रही है जहां आरव को सहारा तो वही यामनी देवी यहां पर आरव और सिमर दोनों को ही अपना मोहरा बनाती हुई नजर आ रही है जिस बास से दोनों ही अंजान है आने वाली कहाने में आपको देखने को मिलने वाला है कि यामनी देवी यहां पर अपने किसी खास आदमी से कहती हुई नजर आने वाली है कि इस तरीके से मैं गिताज़ी देवी को बरबात कर दूँगी जी हाँ आरव का इस्तिमाल करके ही सबसी अधा यामनी देवी तकलीफ दे सकती है गिताज़ी देवी को और ऐसे में गिताज़ी देवी अन्जान है कि आखिर आरव यहाँ पर कहा जाता है मिलने के लिए और किस से आता है मिलने अब देखना होगा इंटरस्टिंग कैसे यहाँ पर आरवर सिमर के सामने सजाता है यामनी देवी का